नमस्कार दोस्तों, MAHARANA PRATAP AGRO CLASSES Udaipur के ऑनलाइन प्लेटफार्म पर आप सभी का स्वागत है। आज हम फर्स्ट ग्रेड बायोलॉजी के जो सिलेबस में पढ़ेंगे, हमारे जो टीचिंग पॉइंट्स हैं वो रहेंगे जीव जगत की प्रणालियाँ। इन जीव जगत की प्रणालियों में हम द्वि जगत प्रणाली, तीन जगत प्रणाली, चार जगत प्रणाली और पांच जगत प्रणाली, इन चार तरह के जो जगत हैं, किंगडम्स हैं, इनके बारे में आज हम यहाँ पर थोड़ी चर्चा करेंगे। तो इस चर्चा में हमारी क्लासेस में सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं द्विजगत प्रणाली की। द्विजगत प्रणाली जो है वो सबसे सरल प्रणाली है। जीव जगत की द्विजगत प्रणाली, जैसे कि हमने कल की क्लास में डिस्कस किया था कि भाई पेड़ पौधों को या पृथ्वी पर जितने भी जीव जंतु पाए जाते हैं, जितने भी सजीव हैं, चाहे वो पेड़ पौधे हों या फिर वो प्राणी जंतु हों, उन सभी का जो हम अध्ययन करते हैं, अध्ययन करने के लिए क्या है, उनका क्लासिफिकेशन किया जाता है। कल हमने पूरा क्लासिफिकेशन के बारे में पढ़ा था और उसी क्रम में जो आज है ये जीव जगत कि भाई आगे इन जितने भी हमारे पृथ्वी के ऊपर सजीव पाए जाते हैं उनको कितने कितने ग्रुप में किस किस वैज्ञानिक ने अपने अपने अध्ययन के आधार पर बांटा गया था। तो इसमें सबसे पहले जो आता है वो आता है द्विजगत प्रणाली। ये द्विजगत प्रणाली जो है, जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है कि द्विजगत प्रणाली में पृथ्वी पे पाए जाने वाले सभी सजीवों को सभी सजीवों को दो जगत में दो जगत में वर्गीकृत किया था और ये दो जगत में वर्गीकृत किया था। ये जो वर्गीकरण किया था या दो जगत में इन्होंने इनको वर्गीकृत किया था, वो सबसे पहले किसने किया था? कैरोलस लीनियस ने। ये जो प्रणाली दी गई थी ये कैरोलस लीनियस के द्वारा द्विजगत प्रणाली दी गई थी या प्रस्तावित की गई थी। तो इसमें नाम से ही पता चल रहा है कि भाई पेड़ पौधों को या जीव सभी पृथ्वी पर पाए जाने वाले सभी सजीवों को दो जगत में वर्गीकृत किया गया था। वो दो जगत कौन कौन से थे? कैरोलस लीनियस ने एक साधारण से बाहरी आकारणों के आधार पर या यूँ कहिए कि बाहरी लक्षणों के आधार पर सभी सजीवों को एक तो पादप समूह में बांटा था, इस पादप समूह का नाम इन्होंने रखा था प्लांटी, इसका नाम रखा था प्लांटी। और दूसरा जो समूह बनाया था सजीवों का वो था सभी प्रकार के प्राणी या प्राणी समूह, प्राणी समूह जिसमें सभी प्रकार के जंतुओं को रखा था और इन्होंने इस प्राणी समूह का नाम दिया था एनिमेलिया, एनिमेलिया। तो इस तरह से द्विजगत प्रणाली जो कैरोलस लीनियस के द्वारा दी गई थी उसमें सभी पेड़ पौधों को प्लांटी समूह में वर्गीकृत किया था और दूसरे प्राणी समूह को एनिमेलिया समूह के अंदर वर्गीकृत किया था। इन्होंने दो जगत बनाए थे। बहुत साधारण सा और सरल सा इनका ये क्या है, सिस्टम है, जिसमें केवल बाहरी लक्षणों को देखकर ही कि भाई ये पेड़ पौधे हैं और ये जीव जंतु हैं, इस तरह से इन्होंने डिवाइडेशन किया था। कोई वैज्ञानिक नियम नहीं थे, कोई इनका कोई खास आधार नहीं था। इसकी वजह से ये जो जीव जगत प्रणाली है ये हालांकि जब तक विज्ञान का बहुत ज़्यादा विकास नहीं हुआ तब तक तो लोग इसको मानते रहे, लेकिन एक समय पश्चात ये जो द्विजगत प्रणाली थी वो क्या हो गई, वो असफल हो गई थी, वो असफल प्रणाली साबित हुई। ये असफल प्रणाली क्यों साबित हुई, ये जो इनका सिस्टम था वो क्यों फेल हो गया? वो इसलिए फेल हो गया क्योंकि कैरोलस लीनियस ने बहुत सारे जीव जंतुओं को, जैसे कि प्रकाश संश्लेषण करने वाले जीव जंतुओं को अप्रकाश संश्लेषी के साथ रख दिया, एक कोशिकीय जीव को बहुकोशिकीय के साथ में रख दिया, ठीक है, यूकैरियोट को प्रोकैरियोट के साथ में रख दिया। तो इस तरह से क्या है, इन्होंने बहुत सारे जीव जंतु जो कि आपस में समान भी नहीं थे लक्षणों में, उनको एक ग्रुप के अंदर इन्होंने वर्गीकृत कर दिया था। ठीक है, तो इस तरह से ये द्विजगत प्रणाली आगे चलकर क्या है, फेल हो गई थी। फिर जैसे जैसे थोड़ा थोड़ा विज्ञान का विकास हुआ, द्विजगत के बाद में तीन जगत प्रणाली आई। द्विजगत के बाद में तीन जगत प्रणाली विकसित की गई थी और ये तीन जगत जो प्रणाली है वो हीकल के द्वारा दी गई थी। तीन जगत प्रणाली ये हीकल द्वारा प्रस्तावित या हीकल के द्वारा दी गई थी। इन्होंने द्विजगत प्रणाली में थोड़ा सा सुधार किया और इन्होंने ये क्या सुधार किया कि भाई <clears throat> जो एक कोशिकीय जीव होते हैं उन सभी एक कोशिकीय जीवों को इन्होंने एक अलग ग्रुप में वर्गीकृत कर दिया था और उस वर्ग का जो नाम था वो था प्रोटिस्टा। वो कौन सा था? वो था प्रोटिस्टा समूह या प्रोटिस्टा जगत। तो इस तरह से इन्होंने तीन जगत प्रणाली के अंदर के पहले जो दिए गए थे, पहला जो जगत था प्लांटी, दूसरा जो जगत था एनिमेलिया। इन्हीं प्लांटी और एनिमेलिया में से कुछ जीव जंतु ऐसे जो कि एक कोशिकीय होते हैं, उन एक कोशिकीय जीव जंतुओं को निकालकर उनका एक अलग से तीसरा जगत बना दिया था और उस जगत का नाम था प्रोटिस्टा। उस जगत का नाम इन्होंने प्रोटिस्टा रखा था। तो इस जगत के अंदर प्लांटी के अंदर सभी पेड़ पौधे, एनिमेलिया के अंदर ये जंतु और प्रोटिस्टा के अंदर इन्होंने एक कोशिकीय इन्होंने एक कोशिकीय जंतुओं को रखा। इस एक कोशिकीय जंतुओं को इसके अंदर इन्होंने रखा था। इसके बाद में जो तीसरा हमारा जो जगत आता है वो आता है चार जगत प्रणाली। चार जगत प्रणाली, ये चार जगत प्रणाली किसने दी थी? ये चार जगत प्रणाली कॉपलैंड ने दी थी। चार जगत प्रणाली कॉपलैंड ने दी थी। चार जगत प्रणाली सन उन्नीस सौ छप्पन में कॉपलैंड ने दी थी। और ये जो चार जगत प्रणाली थी ये कौन सी प्रणाली थी, इसमें कौन कौन से चार जगत थे? इस चार जगत के अंदर सभी सजीवों को इन्होंने चार जगत के अंदर डिवाइड किया। कौन कौन से वो जगत है? सबसे नंबर वन, इन्होंने मोनेरा एक नया जगत बनाया। नया जगत जो बनाया वो मोनेरा। दूसरा जो था वो प्रोटिस्टा। तीसरा जो जगत था वो प्लांटी। और चौथा जो जगत था वो है एनिमेलिया। एनिमेलिया एनिमेलिया। इन चार जगतों के अंदर इन्होंने सभी प्रकार के जीव जंतुओं का वर्गीकरण किया था। इसमें <clears throat> यहाँ से जो क्वेश्चन आता है वो सबसे इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन बनता है वो इस मोनेरा पर बनता है। मोनेरा पे कैसे बनता है? वो ऐसे बनता है कि भाई चार जगत प्रणाली, सबसे पहले तो वैज्ञानिक याद रखने पड़ते हैं हमें कि चार जगत प्रणाली कौन से वैज्ञानिक ने दी थी, कॉपलैंड ने दी थी। इन कॉपलैंड के द्वारा दी गई चार जगत प्रणाली में इन्होंने चौथा जगत कौन सा बनाया था, ठीक है ना, वो बनाया था इन्होंने मोनेरा जगत। मोनेरा जगत, इसके अंदर कौन कौन से जीव जंतु आते थे? देखो इस तीन जगत के बाद में चार जगत प्रणाली की क्यों ज़रूरत पड़ी, क्या आवश्यकता पड़ी? वही कुछ ना कुछ हर सिस्टम में, जैसे कि हमें पता है, कुछ ना कुछ कमियां रह जाती हैं। द्वि जगत में जो कमियां थी उनको दूर करने का प्रयास तीन जगत में किया गया था। तीन जगत के अंदर कुछ कमियां थी उनको दूर करने का प्रयास आगे चलकर चार जगत प्रणाली में किया गया था। तीन जगत में क्या हुआ कि जो तीन जगत प्रणाली हीकल के द्वारा दी गई थी, इसमें इन्होंने जो प्रोटिस्टा समूह बनाया था, इस प्रोटिस्टा समूह में कुछ ऐसे प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक जंतु साथ साथ रख दिए जिनके लक्षण आपस में नहीं मिलते थे, ठीक है ना। जैसे कि इन्होंने प्रोटिस्टा के अंदर इन्होंने क्या किया था कि प्रोटिस्टा के अंदर सभी प्रकार के जो बैक्टीरिया होते हैं उन बैक्टीरिया को भी शामिल कर लिया। इस प्रोटिस्टा में इन्होंने हीकल ने क्या किया था, जितने भी एक कोशिकीय एक कोशिकीय जो यूकैरियोटिक जीव होते हैं उन यूकैरियोटिक जीवों को भी इसमें शामिल कर लिया था। अब यूकैरियोटिक जीव का लक्षण अलग होते हैं। यूकैरियोटिक जो है वो बैक्टीरिया से एडवांस जीव होते हैं, क्योंकि जो बैक्टीरिया होते हैं वो प्रोकैरियोट्स में आते हैं। प्रोकैरियोट्स क्या होते हैं? प्रोकैरियोट्स वे जीव जंतु होते हैं जिनकी कोशिका में जो केंद्रक होता है वो पूर्ण रूप से विकसित नहीं होता। पूर्ण रूप से विकसित होने का मतलब यह है कि जो केंद्रकीय मटेरियल है, जो केंद्रकीय पदार्थ है डी एन ए, वो डी एन ए जो है वो साइटोप्लाज्म से अलग नहीं रहता, उस केंद्रकीय पदार्थ के ऊपर कोई झिल्ली नहीं पाई जाती। ऐसे केंद्रक जिनके जो डी एन ए है वो केंद्रक झिल्ली से आबद्ध रहते हैं। इस केंद्रक झिल्ली से आबद्ध डी एन ए वाले कोशिका को हम क्या कहते हैं? यूकैरियोटिक कोशिकाएं कहते हैं। इन यूकैरियोटिक कोशिकाओं में बहुत सारे कोशिकांग भी पाए जाते हैं, जैसे गोल्जी काय पाया जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है, प्लास्टिड्स पाए जाते हैं, ठीक है ना। लेकिन यूकैरियोट्स के अंदर क्या होता है कि एक स्पष्ट केंद्रक का अभाव होता है। इनका जो केंद्रकीय मटेरियल होता है वो साइटोप्लाज्म से अलग नहीं रहता, उसमें डी एन ए धागे की तरह बिखरा हुआ रहता है। किसी भी तरह के माइटोकॉन्ड्रिया या प्लास्टिड, गोल्जी बॉडी, इस तरह के कोई कोशिकांग उनमें नहीं पाए जाते। तो इन सब लक्षणों से तो ये स्पष्ट होता है कि भाई प्रोकैरियोटिक जीव यूकैरियोट से अलग होते हैं, तो इनको हम एक ग्रुप में तो रख ही नहीं सकते। इसी डिस्प्यूट को दूर करने के लिए क्या है, कॉपलैंड ने क्या किया कि इस प्रोटिस्टा के अंदर से ऐसे जीव जो कि यूकैरियोट्स होते हैं, जिनकी कोशिका के अंदर जो केंद्रक है वो पूर्ण रूप से विकसित नहीं होता है, ऐसे जीवों को निकालकर उनका एक अलग समूह बनाने का इन्होंने प्रस्ताव दिया कि भाई इन जीवों को हम एक अलग समूह में रख सकते हैं और उस समूह का नाम क्या है, मोनेरा है।
तो इस चार जगत प्रणाली में जो मोनेरा में रखे गए थे वो कौन कौन से जीव रखे गए थे? वो बैक्टीरिया रखे गए थे, बैक्टीरिया। और इसके साथ में इन्होंने ब्लू ग्रीन एल्गी भी इसमें रखी थी, ब्लू ग्रीन एल्गी जिसे हरी नीली शैवाल कहते हैं, या इनका दूसरा नाम जो है वो साइनोबैक्टीरिया भी होता है। इन्होंने इसमें कवकों को भी रख दिया था। जितनी भी कवक पाई जाती हैं वो सभी कवकों को भी इन्होंने मोनेरा जगत के अंदर इनको वर्गीकृत किया था। प्रोटिस्टा के अंदर इन्होंने एक कोशिकीय यूकैरियोट जीवों को रखा था। प्लांटी प्लांटी के अंदर सभी बहुकोशिकीय क्या है, प्लांट्स आते हैं। प्लांटी के अंदर इन्होंने सभी बहुकोशिकीय पेड़ पौधों को रखा था। इन बहुकोशिकीय पेड़ पौधों में जैसे ब्रायोफाइट्स हैं, टेरिडोफाइट्स हैं, जिम्नोस्पर्म्स हैं, एंजियोस्पर्म्स हैं, सभी ये प्लांटी के अंदर आते हैं। इन प्लांटी के लिए आपको बहुत सारी किताबों में, दूसरी किताबों में कॉपलैंड का जब हम चार जगत प्रणाली पढ़ते हैं तो मोनेरा ये शब्द मिलता ही मिलता है। प्रोटिस्टा की जगह आपको एक थोड़ा सा डिफरेंट शब्द मिलता है, वो है प्रोटोक्टिस्टा। कई किताबों में इसको प्रोटिस्टा को प्रोटोक्टिस्टा भी कहा जाता है। कई सारी बुक्स में प्रोटिस्टा, किसमें, चार जगत प्रणाली जो कॉपलैंड की है इसमें प्रोटिस्टा की जगह प्रोटोक्टिस्टा शब्द भी मिलता है। तो इससे कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है कि भाई प्रोटिस्टा अलग है कि प्रोटोक्टिस्टा अलग है, बस नाम इन्होंने थोड़ा सा चेंज कर दिया है। कई बुक्स में आपको प्रोटिस्टा भी मिलेगा, कई में प्रोटोक्टिस्टा भी मिलेगा। प्लांटी को इन इन्होंने जो प्लांटी है इसको मेटाफाइटा शब्द भी दिया था। मेटाफाइटा, मेटा का मतलब होता है मल्टी सेलुलर, यूकैरियोटिक मल्टी सेलुलर, बहुकोशिकीय यूकैरियोटिक प्लांट्स। फाइटा का मतलब होता है प्लांट्स। तो इसमें ये बहुकोशिकीय जो है वो सभी प्रकार के पेड़ पौधे आते हैं, जो कि ब्रायोफाइटा से लेकर और जिम्नोस्पर्म्स तक के पेड़ पौधे हैं। एनिमेलिया के लिए इन्होंने एक नया शब्द इस्तेमाल किया, वो है मेटाजोआ। मेटाजोआ। तो इस तरह से ये इनके क्या है, एनिमेलिया की जगह इन्होंने मेटाजोआ शब्द काम में लिया है। प्लांटी की जगह मेटाफाइटा, प्रोटिस्टा, प्रोटोक्टिस्टा और मोनेरा मोनेरा। तो एक क्वेश्चन जो सबसे इम्पोर्टेंट बनता है चार जगत प्रणाली में, वो ये बनता है कि भाई चार जगत प्रणाली में कॉपलैंड ने नया कौन सा जगत बनाया था जीव जंतुओं का, तो वो मोनेरा बनाया था। ठीक है, इसी तरह से तीन जगत प्रणाली में भी ये पूछा जाता है कि हीकल ने तीन जगत प्रणाली में तीसरा कौन सा जगत या समूह बनाया था, तो वो प्रोटिस्टा इन्होंने बनाया था। इसके बाद में <clears throat> अब इसके अंदर जो हम पढ़ते हैं चार जगत प्रणाली, जैसे हमने बताया कि भाई हर सिस्टम में कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ थोड़ी बहुत कमियां रह जाती हैं, तो इस सिस्टम में भी क्या है, कमियां रह गई। वो कमियां क्या रह गई कि इन्होंने, कॉपलैंड ने क्या किया, मोनेरा में सभी प्रकार के बैक्टीरिया इसमें रख दिए। ठीक है, सभी प्रकार के बैक्टीरिया, सभी प्रकार के जैसे प्रकाश संश्लेषी करने वाले बैक्टीरिया, ठीक है ना, कुछ अप्रकाश संश्लेषी बैक्टीरिया, ब्लू ग्रीन एल्गीज, और इनके साथ साथ में इन्होंने कवकों को भी रख दिया, जो कि ये जो कवक है ये बैक्टीरिया ब्लू ग्रीन एल्गी से लक्षणों में अलग प्रकार के जीव होते हैं, तो इनको जो है इन्होंने मोनेरा संघ में रख दिया। इस कमी को दूर करने के लिए इस कमी को दूर करने के लिए फिर एक अलग से जीव जगत प्रणाली का विकास हुआ, जिसको कहते हैं हम पांच जगत प्रणाली। पांच जगत प्रणाली, फाइव किंगडम सिस्टम। पांच जगत प्रणाली ये किसने दी थी? ये आर एच विटेकर नामक वैज्ञानिक ने प्रस्तावित की थी। आर एच विटेकर के द्वारा ये प्रणाली दी गई थी, पांच जगत प्रणाली। इस पांच जगत प्रणाली ये इम्पोर्टेंट है। इसमें सबसे पहले जो क्वेश्चन बनता है पांच जगत प्रणाली में, ये क्वेश्चन ये बनता है कि पांच जगत प्रणाली को वर्गीकृत करने का मुख्य आधार क्या है? मुख्य आधार क्या है, यानी कि किन किन आधारों के आधार पर, किन किन आधार पर जीव जंतुओं को इन्होंने पांच जगत के अंदर विभाजित किया था, ठीक है ना। ये मुख्य आधार कौन कौन से हैं? ये मुख्य आधार सबसे पहला नंबर वन है कोशिका की संरचना। पहला है कोशिका की संरचना। इन्होंने सभी जीवों को कोशिका की संरचना के आधार पर पहले स्टडी की कि किसकी कोशिका संरचना यूकैरियोटिक है, किसकी प्रोकैरियोटिक है। दूसरा जो है वो है इनका शारीरिक संगठन, सभी जीवों का शारीरिक संगठन। शारीरिक संगठन का मतलब ये है कि वो जो जीव है उनके शरीर या उनकी बॉडी कितनी कोशिकाओं से मिलकर बनी हुई है, एक कोशिकीय है, द्विकोशिकीय या बहुकोशिकीय है। तीसरा जो आधार है वर्गीकरण का वो है पोषण की विधि। वो है पोषण की विधि कि ये जीव जंतु किस तरह से पोषण करते हैं, ठीक है ना, स्वयंपोषी है या विषमपोषी है, प्रकाश संश्लेषी है या अप्रकाश संश्लेषी है। और चौथा जो आधार है वो है इनका जीवन चक्र, जीवन चक्र, लाइफ साइकिल। पांचवा जो आधार है वो है इन सभी जीवों में आपस में कोई संबंध तो नहीं है, जाति वृत्तीय संबंध, जातिवृत्तीय संबंध। इन पांच आधारों पर सभी जीवों को इन्होंने पांच जगत के अंदर डिवाइड किया था। तो इन आधारों पर क्या है, प्रश्न बनता है कि भाई पांच जगत प्रणाली को विकसित करने का या पांच जगत प्रणाली देने का इनमें से कौन सा आधार है, ठीक है ना। तीन ऑप्शन अलग मिलेंगे, कोई चौथा ऑप्शन इनमें से एक मिलेगा। फिर इस आधार पर इन्होंने जो पांच जगत प्रणाली बनाई थी उसमें पांच जगत कौन कौन से हैं, उसके पांच जगत कौन कौन से हैं। इसमें पांच जगत जो है वो है, सबसे पहले नंबर वन आता है मोनेरा। मोनेरा, क्योंकि विवाद जो था वो मोनेरा पे ही था। इन्होंने क्या किया कि मोनेरा में पहले जितनी भी कवक थी उन कवकों को अलग कर दिया, बाकी इस मोनेरा के अंदर इन्होंने सभी यूकैरियोटिक जीवों को रखा, सभी सॉरी सभी प्रकार के सभी प्रोकैरियोटिक जीव, सभी प्रोकैरियोटिक जो जीव थे उन सबको इन्होंने मोनेरा संघ में रखा। यानी कि मोनेरा के अंदर, इसके अंदर जो आते हैं वो बैक्टीरिया को इन्होंने रखा, जितने भी प्रकार के जीवाणु हैं उनको, ठीक है ना। दूसरे हैं साइनो जीवाणु या साइनो बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया, इनको ब्लू ग्रीन एल्गी भी कहते हैं। तो मोनेरा के अंदर बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया और माइकोप्लाज्मा। तीसरे जो जीव रखे थे वो क्या है, माइकोप्लाज्मा, माइकोप्लाज्मा, माइकोप्लाज्मा। चौथा जो जगत बनाया था इन्होंने वो है प्रोटिस्टा। प्रोटिस्टा, इस प्रोटिस्टा के अंदर सभी एक कोशिकीय, सभी एक कोशिकीय यूकैरियोटिक जंतुओं को शामिल किया था। सभी यूकैरियोटिक जीव इसमें शामिल किए गए थे। यूकैरियोटिक एक कोशिकीय जीव जैसे कि इसमें प्रोटोजोआ, सभी प्रोटोजोआ जंतु एग्जाम्पल है इनका, प्रोटोजोआ।
इसके अंदर सभी प्रकार के जो एक कोशिकीय यूकैरियोटिक जीव जो ज़्यादातर किसमें प्रोटोजोआ जंतु के अंदर आते हैं। ये जैसे इसमें एग्जाम्पल है अमीबा, पैरामीशियम, युगलिना, ये सभी जंतु जो है वो प्रोटिस्टा संघ के अंदर या जगत के अंदर रखे गए थे। तीसरा जो इन्होंने बनाया था वो है फंजाई। तीसरा जो समूह है वो फंजाई, कवक, कवक जगत। इस कवक जगत में जो है वो सभी प्रकार की फफूंदी, सभी प्रकार की फफूंदी जो कि अप्रकाश संश्लेषी जीव होते हैं। ये कैसे जीव होते हैं? अप्रकाश संश्लेषी, अप्रकाश संश्लेषी जीव इसमें रखे गए थे। और अप्रकाश संश्लेषी जीव क्या है? सभी फफूंद होती है, सभी प्रकार की जितनी भी कवक हैं, चाहे वो एक कोशिकीय हो, द्विकोशिकीय हो, बहुकोशिकीय हो, उनका एक अलग ही जगत बना दिया है इन्होंने, वो है फंजाई। चौथा जो जगत है वो है प्लांटी। इस प्लांटी जैसे नाम से पता चल रहा है प्लांट्स, इन जीवों के अलावा पृथ्वी पर जितने भी, ठीक है, बहुकोशिकीय बहुकोशिकीय यूकैरियोटिक, बहुकोशिकीय यूकैरियोटिक और हरे पादप इसमें शामिल किए थे। बहुकोशिकीय यूकैरियोटिक हरे पादप इसमें शामिल किए गए थे। ये कौन कौन से इसमें जीव शामिल किए गए थे? जैसे एग्जाम्पल इसमें सभी हरे शैवाल, सभी प्रकार के हरे शैवाल ये प्लांटी जगत में रखे गए थे। दूसरे ब्रायोफाइट्स, ब्रायोफाइट्स या ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म्स, जिम्नोस्पर्म्स और एंजियोस्पर्म्स, एंजियोस्पर्म्स।
ये पेड़ पौधे जो हैं वो प्लांटी के अंदर प्लांटी के अंदर इन्होंने शामिल किए गए थे। इसके बाद में पांचवा जो जगत है वो है एनिमेलिया। पांचवा जगत एनिमेलिया जगत। इस एनिमेलिया जगत में इन्होंने सभी बहुकोशिकीय सभी बहुकोशिकीय विषमपोषी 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 जीवों को रखा था। विषमपोषी जीवों को इसमें शामिल किया गया था। और इसके अंदर एनिमेलिया के अंदर कौन कौन से विषमपोषी जीव, यानी कि सभी नॉन कॉर्डेट्स, इसमें सभी अकशेरुकी जीव, सभी बहुकोशिकीय यूकैरियोटिक भी यहाँ लिख लीजिए, क्योंकि इस, इसके बाद में यूकैरियोट्स ही चल रहे हैं सभी यूकैरियोटिक, सभी बहुकोशिकीय यूकैरियोटिक विषमपोषी जीवों को इसमें रखा है, जिसमें सभी अकशेरुकी जीव आते हैं, अकशेरुकी जीव। और <clears throat> अकशेरुकी जीव कौन कौन से आएंगे इसमें? प्रोटोजोआ को छोड़कर कहाँ से? पॉरीफेरा से लेकर, पॉरीफेरा संघ से लेकर और आपके लास्ट एकाइनोडर्मेटा तक, एकाइनोडर्मेटा तक के जितने भी जीव हैं वो सब अकशेरुकी जीव होते हैं। उसके बाद में इसमें आते हैं सभी कशेरुकी जीव, सभी कशेरुकी प्राणी इस एनिमेलिया के अंदर इन्होंने शामिल किया था। तो ये इनका क्या है, पांच जगत प्रणाली है, जिसमें पृथ्वी के सभी जीव जंतु पेड़ पौधों को इन पांच आधारों पर, जो हमने पांच आधार बताए थे, कौन कौन से पांच आधार, मेन इस पांच जगत प्रणाली में बस इसके जो क्वेश्चन बनता है वो आधार पर ही बनता है। बाकी इनको तो सब जानते हैं, एनिमेलिया में एनिमल्स ही होंगे, प्लांट्स के अंदर प्लांट्स ही आएंगे, बहुकोशिकीय, कोई स्पेशल इनमें से एग्जाम या क्वेश्चंस बनता नहीं है, ठीक है ना, फर्स्ट ग्रेड के हिसाब से या सेकंड ग्रेड के हिसाब से या जेट या किसी नीट के हिसाब से।
इसमें सब इनको पता है। बस ज़्यादातर पांच जगत प्रणाली में से जो पूछा जाता है वो इनका वर्गीकरण का आधार पूछा जाता है कि भाई किस आधार पर पांच जगत में इन जंतुओं का वर्गीकरण किया है। तो वो हमें आधार बिल्कुल रट लेने हैं, याद कर लेने हैं। पहला आधार है कोशिका की संरचना, दूसरा है शारीरिक संगठन, तीसरा है पोषण की विधि, और चौथा है इनका जीवन चक्र, और पांचवा जो आधार है वो जातिवृत्तीय संबंध है। इसके अलावा <clears throat> कुछ दूसरी चीज़ें भी इसमें इम्पोर्टेंट्स हैं जिनको हम नोट डालकर इनको नोट कर सकते हैं। नोट, इसमें नोट डाल के एक चीज़ हमें पहली जो नोट करनी है वो है सीवी वॉन नेल। एक वैज्ञानिक का नाम आता है C V von Nell. C V von Nell ने भी, इन्होंने ये इनका नाम क्यों हम पढ़ रहे हैं यहाँ पर, सीवी वॉन नेल ने सभी जीव जगत को या पृथ्वी पर जो जीव जंतु हैं उनको दो जगत में इन्होंने भी बांटा था, दो जगत के अंदर। सीवी वॉन नेल ने सभी जीवों को चलो दो जगत या दो समूह में, दो समूह में इन्होंने बांटा था। वो कौन कौन से दो समूह हैं? वो दो समूह है, एक है प्रोकैरियोटा, एक जो समूह है वो है प्रोकैरियोटा, और दूसरा जो समूह है वो है यूकैरियोटा। यूकैरियोटा इन्होंने भी क्या है, सभी जीव जंतुओं, पेड़ पौधों को, सजीवों को दो समूह में बांटा था, प्रोकैरियोटा और यूकैरियोटा। ये भी कई बार क्वेश्चन आ सकता है कि भाई यूकैरियोटा प्रोकैरियोटा समूह में किस वैज्ञानिक ने जीवों का वर्गीकरण किया था, तो ये कौन है, सीवी वॉन नेल है। अभी हमने पांच जगत प्रणाली पढ़ी, एक छह जगत प्रणाली भी आती है। कौन सी आती है? छह जगत प्रणाली। छह जगत प्रणाली।
ये छह जगत प्रणाली किसने दी? छह जगत प्रणाली ये किसने दी थी? ये ग्रे एवं डूलिट ने दी थी। ग्रे एवं डूलिट, ग्रे एवं डूलिट ने दी। छह जगत प्रणाली ग्रे एवं डूलिट ने दी थी। क्योंकि ये वैज्ञानिक बहुत ज़्यादा सुने हुए नहीं हैं, ठीक है ना। हम पांच जगत तक ही फोकस करते हैं, लेकिन सवाल क्या है, अगर छह जगत में से आ जाए कि छह जगत प्रणाली किसने दी थी, तो कई बार क्या होता है, अगर हमने ढंग से नहीं पढ़ा हुआ हो तो सोच में पड़ जाते हैं कि अपन ने तो पांच जगत ही पढ़े, ये छठा कहाँ से आ गया ये। तो ये छह जगत प्रणाली ग्रे एवं डूलिट ने दी थी। छह जगत प्रणाली कोई खास नहीं है, बस इन्होंने क्या किया था, जो पांच जगत प्रणाली थी उसमें जो मोनेरा था उस मोनेरा को इन्होंने दो समूह में डिवाइड कर दिया था, ठीक है ना। ये ग्रे की जो छह जगत प्रणाली है, इस छह जगत में इन्होंने क्या था, क्या किया कि जो भी जीव है उन जीवों के इन्होंने सबसे पहले क्या बनाए, दो सुपर जगत बनाए थे, दो सुपर जगत। और वो सुपर जगत कौन कौन से थे? वो एक तो था प्रोकैरियोटा और एक था यूकैरियोटा। इस यूकैरियोटा में जो चार जगत शामिल किए इन्होंने, यूकैरियोटा के अंदर चार जगत, चार जगत कौन कौन से आते हैं? वही चार जगत आते हैं। एक तो इसमें आता है आपका कवक, दूसरा आता है इसमें, थोड़ा इसको आगे ले लेते हैं, छह जगत प्रणाली, छह जगत प्रणाली, छह जगत प्रणाली में सबसे पहले ग्रे एवं डूलिट ने दो सुपर किंगडम बनाए, सुपर किंगडम, ठीक है, यानी कि सुपर जगत। पहला तो था प्रोकैरियोट या प्रोकैरियोटा, दूसरा जो सुपर जगत था वो था यूकैरियोटा। प्रोकैरियोटा को इन्होंने दो समूह में बांटा, एक में बैक्टीरिया और आर्किया। यूकैरियोटा को चार में बांटा, प्रोटिस्टा, कवक, प्लांटी और एनिमेलिया और एनिमेलिया। इस तरह से ये क्या है, छह जगत प्रणाली है। पहली जगत सभी प्रकार के बैक्टीरिया आते हैं, दूसरे आर्किया, इसमें प्राचीन बैक्टीरिया आते हैं, तीसरा प्रोटिस्टा, चौथा जो है वो कवक का आता है, पांचवा प्लांटी का आता है और छठा जो है वो एनिमेलिया का आता है। इसके अलावा <clears throat> एक थ्री डोमेन सिस्टम भी होता है। छह जगत के अलावा एक आता है तीन डोमेन प्रणाली, ये भी क्या है, वर्गीकरण की प्रणाली है। तीन डोमेन प्रणाली, तीन डोमेन प्रणाली, ये जो तीन डोमेन प्रणाली है वो सबसे पहले किसने दी थी? ये कार्ल वूज ने दी थी। कार्ल वूज, कार्ल वूज नामक वैज्ञानिक ने ये तीन डोमेन प्रणाली बताई थी। तीन डोमेन प्रणाली क्या होती है? इन कार्ल वूज ने क्या किया था, इन्होंने सभी जीवों की जो सेल्स होती हैं उन सेल्स की आनुवांशिकता का अध्ययन किया, आनुवांशिकता का अध्ययन किया, आनुवांशिकता का अध्ययन किया और ये बताया कि भाई जितने भी जीव हैं वो सभी जीव जो हैं इनकी कोशिकाओं में पाया जाने वाला राइबोसोमल राइबोसोमल आर एन ए के आधार पर, राइबोसोमल आर एन ए के आधार पर सभी जीव जो हैं, सभी जीव आपस में संबंधित हैं, आपस में संबंधित हैं, या यूँ कह लो कि आपस में ये तीन समूह में तीन समूह में क्या हो जाते हैं, संबंधित हो जाते हैं, संबंधित हो जाते हैं।
कहने का मतलब ये है कि इन्होंने ये बताया कि सभी जीव जंतुओं को पांच जगत में या छह जगत में डिवाइड करने की ज़रूरत नहीं है। अगर सभी जीवों के हम कोशिकीय स्तर का अध्ययन करें, उनकी आनुवांशिकता का अध्ययन करें, उनके डी एन ए आर एन ए का अगर हम अध्ययन करें, तो हम ये पाते हैं कि राइबोसोमल आर एन ए के आधार पर जैसे जैसे विकासीय प्रक्रम आगे बढ़ा, राइबोसोमल आर एन ए के आधार पर जितने भी जीव जंतु हैं वो केवल तीन समूहों में ही आपस में संबंधित होते हैं। उनको हम केवल तीन समूह में ही संबंधित कर सकते हैं, छह जगत में उनको बांटने की ज़रूरत नहीं है। और ये जो तीन समूह हैं, इन समूह को इन्होंने जो कहा था वो डोमेन कहा था। इन्होंने तीन समूह के लिए जो शब्द इस्तेमाल किया था वो कौन सा शब्द इस्तेमाल किया था? डोमेन। डोमेन शब्द इन्होंने इस्तेमाल किया था। इसलिए इनकी जो प्रणाली है इसको तीन डोमेन प्रणाली कहते हैं। ये तीन डोमेन इन्होंने कौन कौन से बताए थे? इन्होंने बताए थे कि भाई नंबर वन <clears throat> जो पहला डोमेन होता है, नंबर वन वो है डोमेन फर्स्ट। इसको हम कह सकते हैं डोमेन फर्स्ट। इस डोमेन फर्स्ट का जो नाम है वो है बैक्टीरिया, वो है बैक्टीरिया। यानी कि इस संघ में सभी प्रकार के, चाहे वो प्रकाश संश्लेषी हो, अप्रकाश संश्लेषी हो या रसायन संश्लेषी हो, सभी प्रकार के जो जीवाणु हैं, जिनको हम सत्य जीवाणु कहते हैं, वो इस बैक्टीरिया समूह में आते हैं। सभी सत्य प्रकार के बैक्टीरिया जो हैं वो इस डोमेन फर्स्ट में इनको हम रख सकते हैं। इसमें सभी प्रकार के बैक्टीरिया हो गए जो कि प्रकाश संश्लेषी, अप्रकाश संश्लेषी, रसायन संश्लेषी, इस तरह के जो बैक्टीरिया होते हैं वो सभी बैक्टीरिया जो है डोमेन फर्स्ट में आते हैं। दूसरा इन्होंने जो डोमेन बताया था जीव जंतुओं का, डोमेन सेकंड, और ये डोमेन सेकंड इसका नाम इन्होंने रखा आर्किया। आर्किया। इस आर्किया में इन्होंने कौन कौन से जंतुओं को रखा था? इस आर्किया के अंदर आर्की बैक्टीरिया को रखा था। आर्की बैक्टीरिया, ये आर्की बैक्टीरिया क्या होते हैं? इनको प्राचीन बैक्टीरिया भी कहते हैं। आर्की का मतलब प्राचीन, तो आर्की बैक्टीरिया में क्या आते हैं? सभी प्राचीन बैक्टीरिया आते हैं, सभी प्राचीन बैक्टीरिया, सभी प्राचीन बैक्टीरिया।
ये प्राचीन बैक्टीरिया कैसे होते हैं? वे बैक्टीरिया, ये जो आर्की बैक्टीरिया या प्राचीन बैक्टीरिया है, ये बैक्टीरिया जो है वो गर्म झरनों में भी पाए जाते हैं। गर्म झरनों में उपस्थित बैक्टीरिया, गर्म झरनों में, ठीक है ना। ऐसे पृथ्वी पर ऐसे स्थान जहाँ पर सामान्य जीव जंतुओं का रहना मुश्किल होता है, ऐसी विकट परिस्थितियों में भी ये जीवित रहने वाले बैक्टीरिया है। जैसे कि पृथ्वी पर बहुत सारे गर्म गर्म पानी के झरने होते हैं जिनका टेम्परेचर जो है वो अस्सी डिग्री सेल्सियस भी होता है। तो ये बैक्टीरिया इस अस्सी डिग्री सेल्सियस वाले गर्म झरनों के पानी में भी जीवित पाए जाते हैं, ठीक है ना। इनको आर्की बैक्टीरिया कहते हैं। क्योंकि ये आर्की बैक्टीरिया इस तरह के प्राचीन बैक्टीरिया है, इनको हम प्राचीनतम जीवित जीवाश्म भी कहते हैं। प्राचीनतम जीवित जीवाश्म, ये शब्द याद रखना, ये शब्द भाई परीक्षा में भी पूछा जाता है। पृथ्वी के सबसे प्राचीनतम जीवित जीवाश्म, इस पे से क्वेश्चन बनता है। पृथ्वी के सबसे प्राचीनतम जीवित जीवाश्म कौन से हैं? आर्की बैक्टीरिया है, ठीक है, क्योंकि इनका स्ट्रक्चर बहुत सबसे पुराना है और ये आज भी जो है इन गर्म झरनों के अंदर उपस्थित हैं, पाए जाते हैं, ठीक है ना। बाकी के सदस्य नहीं पाए जाते, इसलिए इनको जीवित प्राचीनतम जीवित जीवाश्म भी कहते हैं, ठीक है ना। तो इसमें सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है वो ये है कि प्राचीनतम जीवित जीवाश्म कौन है? आर्की बैक्टीरिया। फिर तीसरा जो डोमेन इन्होंने बताया था, डोमेन दो हो गए, फिर आता है डोमेन थर्ड, इसका नाम है आर्किया। तीसरा जो डोमेन बताया था वो आर्किया, एक मिनट, ओ सॉरी, आर्किया यूकैरिया है, ये है यूकैरिया। इस यूकैरिया में सभी यूकैरियोट्स को शामिल किया गया है, सभी यूकैरियोट्स जीवों को शामिल किया गया था। इस तरह से इन्होंने सभी जीव जंतुओं को तीन डोमेन में इनको डिवाइड किया था, ठीक है ना, जिसको हम थ्री डोमेन सिस्टम भी कहते हैं। तो आज की हमारी ये क्लास थी, विभिन्न प्रकार के हमने जीव जगत प्रणालियाँ पढ़ी। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स करके बताइए, और अगर पसंद आया हो तो इसे शेयर लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।